Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एकदम नए डिजाइन का दो कलर में थालपोश। बहुत ही आसान और बहुत ही जल्द बन जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे ऑरेंज कलर का टू प्लाई ऊन लिया है। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हो फ्रेंड्स। सबसे पहले यहाँ पे हम एक नॉट बनाएंगे और नॉट बनाने के बाद यहाँ पे आठ चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ चैन बनाया हमने। आठ चैन बनाने के बाद इसका एक रिंग तैयार करेंगे। तो फर्स्ट वाले चैन में यहाँ पे क्रोशिया पास करके एक स्लिप स्टिच लगा लेंगे। ये हमने स्लिप स्टिच लगा लिया। अब यहाँ पे हमें फिर से आठ चैन बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ चैन बनाया हमने। आठ चैन बनाने के बाद इस रिंग के ऊपर हमने ट्रिपल क्रोशिया बनानी है। तो हम धागे को दो बार क्रोशिया के ऊपर लपेटेंगे और इस तरीके से हम दो दो फंदे को गिराते हुए तीन बार में इसे बंद करेंगे। तीसरी बार में हम दोनों फंदों को बंद कर लेंगे। ये हमारा ट्रिपल क्रोशिया हो जाएगा। फिर से यहाँ पे हम चार चैन बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, और फिर हम इसी रिंग के ऊपर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। धागे को दो बार लपेटेंगे क्रोशिया के ऊपर, फिर यहाँ पे हम दो दो फंदे को गिराते हुए इसे तीन बार में बंद कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा ये ट्रिपल क्रोशिया बन जाता है। और इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए इस रिंग के ऊपर हमने टोटल सात ट्रिपल क्रोशिया बनानी है। जो हमने फर्स्ट में चार चैन बनाया था उसमें हमारा ये पहला ट्रिपल क्रोशिया हो जाएगा। तो टोटल आठ ट्रिपल क्रोशिया हमारा फर्स्ट वाले रिंग में बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये हमने चार तैयार कर लिया और इसमें चार ट्रिपल क्रोशिया बना लेनी है। तो यहाँ पे हमने ये देखिए फर्स्ट वाले रिंग के ऊपर आठ ट्रिपल क्रोशिया चार चार चैन बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हम इस राउंड को लॉक करेंगे। तो हम यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसे लॉक कर लेंगे। ये हमने स्लिप स्टिच लगाया, एक और स्लिप स्टिच लगा के हम चैन के ऊपर आ जाएंगे। अब हम अगला राउंड बनाना शुरू करेंगे। अगले राउंड के लिए यहाँ पे हम थ्री चैन करेंगे और तीन चैन बनाने के बाद यहाँ पे हम तीन डबल क्रोशिया इस चैन के ऊपर बना लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने तीन डबल क्रोशिया बना लिया और जो तीन चैन लिया था वो हमारा पहला डबल क्रोशिया हो जाएगा। तो टोटल चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर चार चैन बुन के फिर नेक्स्ट वाले चैन के ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। और इस तरीके से हमें चार चैन और चार डबल क्रोशिया की मदद से इसे कंप्लीट करना है सेकेंड राउंड को। तो यहाँ पे हम सारे चैन के ऊपर चार चार डबल क्रोशिया बनाते हुए और चार चार चैन लेते हुए इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमने ये तीन चैन लिया था, ये पहला डबल क्रोशिया और तीन जो डबल क्रोशिया बनाया उसको मिला के चार डबल क्रोशिया हो जाएगा और चार चार चैन लेते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए ये पैटर्न हमारा बनके तैयार हो गया और सेकेंड राउंड कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हमने स्लिप स्टिच से इस राउंड को लॉक कर लेना है। अब यहाँ पे हम स्लिप स्टिच लगाते हुए यहाँ पे हम टोटल तीन स्लिप स्टिच लगाएंगे और यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में आ जाएंगे। दो डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और यहाँ पे बीच में आ जाएंगे हम। ये देखिए यहाँ पे इस साइड हमने दो डबल क्रोशिया छोड़ी है और बीच में ये जो फंदा दिख रहा है यहाँ पे हमने यहाँ तक स्लिप स्टिच लगाना है। तो टोटल तीन स्लिप स्टिच हमें लगाना है। अब यहाँ पे ये जो हमने चैन बनाया है इसके ऊपर हमें दस डबल क्रोशिया बना के तैयार करना है। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। तो टोटल दस डबल क्रोशिया हमें चैन के ऊपर बना के तैयार कर लेना है इस तरीके से।
अब फिर यहाँ पे हम ये जो हमने चार डबल क्रोशिया बनाया है तो बिल्कुल बीच में हमें यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा लेनी है या सिंगल क्रोशिया कर लेना है। सिंगल क्रोशिया करने के बाद यहाँ पे हमने फिर से इस चैन के ऊपर दस डबल क्रोशिया बना लेना है और सेम पैटर्न को रिपीट करते हुए ये हम तीसरा राउंड कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से। तो चलिए ये तीसरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने तीसरा राउंड बना के तैयार कर लिया। अब यहाँ से हम इस ऊन को कट कर लेंगे और यहाँ से हम दूसरे कलर का ऊन लगाएंगे। तो यहाँ पे हम जहाँ से स्टार्ट किए थे बनाना वहीं पे हम स्लिप स्टिच लगा के एक्स्ट्रा ऊन को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमने ऊन कट कर लिया। अब यहाँ पे हम दूसरा कलर पैरोट कलर ले रहे हैं। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो अब क्या करना है, ये जो हमने इस तरीके से फ्लावर के शेप का बीच का पैटर्न बनाया है, तो यहाँ पे जो हमने दस डबल क्रोशिया लिया है तो यहाँ पे पाँच डबल क्रोशिया के बाद बिल्कुल बीचों बीच हमें इस ऊन को जोड़ लेना है। यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में हम जोड़ेंगे। दोनों साइड हमारा पाँच पाँच डबल क्रोशिया रहेगा और बीच में हम उनको जोड़ लेंगे। यहाँ पे जोड़ने के बाद हमें बारह चैन बनाना है। टोटल बारह चैन बनाएंगे हम।
तो ये हमने बारह चैन बना के कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे दूसरे वाले पैटर्न के ऊपर भी हम पाँच डबल क्रोशिया के बाद इसे जोड़ लेंगे। दोनों साइड पाँच पाँच डबल क्रोशिया रहेगा तो यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे और फिर यहाँ पे हम बारह चैन बनाएंगे, फिर दूसरे वाले पैटर्न के ऊपर सिंगल क्रोशिया से इसे जोड़ेंगे, फिर बारह चैन बनाएंगे। इसी तरीके से ये चैन वाला राउंड हम बना के कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आपको बनाने में कहीं भी कोई दिक्कत आए तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये हम पैटर्न को तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये हमने चैन वाला राउंड बना के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हमें इसे स्लिप स्टिच लगा के आगे का डिज़ाइन बनाना शुरू करना है। तो यहाँ पे हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे जहाँ हम बनाना शुरू किए थे। तो जो हमने सिंगल क्रोशिया से ऊन को जोड़ा था उसी पे हमने स्लिप स्टिच करना है। फिर एक स्लिप स्टिच हम यहाँ पे यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और इस चैन के ऊपर टोटल हम चौदह सिंगल क्रोशिया बना के तैयार करेंगे। ये जो हमने चैन बनाया हुआ है बारह चैन, इसके ऊपर हमने चौदह सिंगल क्रोशिया बना के तैयार करनी है और सारे चैन के ऊपर हमने चौदह चौदह सिंगल क्रोशिया बना के तैयार कर लेना है और इस राउंड को कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये हमारा पैटर्न बनके तैयार होगा। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाला राउंड हमने बना के तैयार कर लिया। अब यहाँ पे हम अगला डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे हमने स्लिप स्टिच लगा लिया है। अब स्लिप स्टिच लगाने के बाद यहाँ पे हमने तीन स्लिप स्टिच और करना है। हमें दो सिंगल क्रोशिया यहाँ पे स्किप करना है। जो हमने चैन के ऊपर चौदह सिंगल क्रोशिया बनाया हुआ है उसमें से हम दो सिंगल क्रोशिया स्किप करेंगे। अब यहाँ पे हम थ्री का चैन करेंगे, वन टू थ्री, तीन चैन बनाने के बाद यहाँ पे हम दस सिंगल क्रोशिया के ऊपर दस डबल क्रोशिया बना लेंगे। जो हमने तीन चैन बनाया वो हमारा पहला डबल क्रोशिया हो जाएगा, बाकी हम नौ डबल क्रोशिया और बना लेंगे तो टोटल दस डबल क्रोशिया हमारा तैयार हो जाएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने टोटल दस डबल क्रोशिया तैयार कर लिया बना के। दस डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पे हमने यहाँ पे फिर दूसरे वाले चैन के ऊपर बनाना है ये डिज़ाइन। तो यहाँ पे हमने चार सिंगल क्रोशिया स्किप करना है। दोनों साइड से हमें दो दो सिंगल क्रोशिया स्किप करना है और बीच में हमें दस डबल क्रोशिया बना लेना है। अब यहाँ पे हम तीन चैन बुनेंगे, एक दो तीन। तीन चैन बनाने के बाद फिर यहाँ पे दूसरे वाले चैन के ऊपर हम दो सिंगल क्रोशिया स्किप करेंगे। ये देखिए यहाँ पे तो टोटल चार सिंगल क्रोशिया स्किप होगा हमारा, दो इस वाले चैन का और दो इस वाले चैन का, और फिर हमें दस डबल क्रोशिया बनाना है। और इसी तरीके से बाकी बचे सिंगल क्रोशिया के ऊपर भी ये वाला डिज़ाइन तैयार कर लेना है और इस राउंड को कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा बनके तैयार हो गया। अब हम आगे की डिज़ाइन बनाएंगे। तो सबसे पहले इस राउंड को यहाँ पे फिनिश कर लेंगे। तीसरे वाले चैन के ऊपर हम यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। देखिए ये कुछ इस तरीके से आएगा। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस पैटर्न के ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया स्किप करना है, तो एक यहाँ पे स्लिप स्टिच लगाएंगे और यहाँ पे हम तीन चैन बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने दोनों साइड एक एक डबल क्रोशिया स्किप करना है और बाकी बचे बीच के डबल क्रोशिया के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बनाना है। तो टोटल हमारा यहाँ पे आठ डबल क्रोशिया आएगा। जो हमने स्टार्टिंग में तीन चैन बुना वो हमारा पहला डबल क्रोशिया होगा। देखिए यहाँ पे टोटल आठ डबल क्रोशिया ये आया हुआ है। तो इस तरीके से हमने बनाना है और दोनों साइड एक एक डबल क्रोशिया छोड़ना है।
अब चलिए आगे की डिज़ाइन बनाते हैं। तो यहाँ पे हम दो चैन करेंगे और दो चैन करने के बाद इस चैन के ऊपर हमने जो तीन चैन लिया है तो हमने बीच वाले चैन में डबल क्रोशिया बना लेनी है। एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो चैन करेंगे और फिर सेम चैन में हमें एक डबल क्रोशिया और बनाना है। फिर यहाँ पे हम दो चैन बुनेंगे और दो चैन बुनने के बाद दूसरे वाले पैटर्न का डिज़ाइन कंप्लीट करेंगे। एक डबल क्रोशिया स्किप करना है और दूसरे साइड से भी एक डबल क्रोशिया स्किप करना है। फिर बीच में हमें जो डबल क्रोशिया बचेंगे तो टोटल आठ डबल क्रोशिया हमें बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमें इस राउंड को बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे हमने दोनों साइड से इस पैटर्न को घटाना है और बीच में हमारे ये फ्लावर का डिज़ाइन है और ये हमारा पत्ते का बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनेगा। तो ये हम पत्ता वाला डिज़ाइन बना रहे हैं तो इसको हम दोनों साइड से घटाते हुए बनाएंगे। तो देखिए ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे हम स्लिप स्टिच से यहाँ पे इस राउंड को फिनिश कर लेंगे। अब फिर यहाँ पे हम इस राउंड में भी एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे तो एक स्लिप स्टिच और लगा लेंगे तो यहाँ टोटल दो स्लिप स्टिच हो जाएगा। अब यहाँ पे तीन चैन बुनेंगे। ये हमारा पहला डबल क्रोशिया हो गया और फिर हम पांच डबल क्रोशिया बुन लेंगे तो टोटल छः डबल क्रोशिया इस पैटर्न के ऊपर बन जाएगा। ये हमारा पत्ते वाला डिज़ाइन बन रहा है फ्रेंड्स। हमने बीच में प्यारा सा फूल बनाया है। अब हम इस थालपोश में पत्ता बना रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे ये घटते हुए क्रम में हमारा बहुत ही प्यारा सा ये पत्ते का डिज़ाइन बनेगा। तो हमने दोनों साइड से एक एक डबल क्रोशिया स्किप करते जाना है और बाकी बचे बीच के डबल क्रोशिया को हमने बुन लेना है। ये हमारा पत्ते का डिज़ाइन हो गया। अब हम यहाँ पे जाली तैयार कर रहे हैं। तो इस डबल क्रोशिया के ऊपर हमने दो चैन लिया, फिर एक डबल क्रोशिया किया चैन के ऊपर और फिर बीच में यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन और फिर सेम चैन में एक डबल क्रोशिया और करेंगे। जहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया बना रहे हैं वहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पे एक एक डबल क्रोशिया दो दो चैन करके बनाते जाएंगे।
अब यहाँ पे फिर से दूसरे वाले पैटर्न का हम एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और यहाँ पे हम छः डबल क्रोशिया बुन लेंगे। ये दो हो गया, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो सारे डिजाइन के ऊपर हमने इसी तरीके से छः छः डबल क्रोशिया और यहाँ पे हम दो दो चैन लेकर एक एक डबल क्रोशिया बुनते जाएंगे और इस तरीके से बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमने बना के तैयार कर लिया। अब हम आगे की डिज़ाइन बनाएंगे। आगे की डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम इस राउंड को यहीं पे फिनिश कर लेंगे। तो हम यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा लेंगे। तीसरे चैन के ऊपर हमने स्लिप स्टिच लगा लेनी है। तो यहाँ पे हम दो स्लिप स्टिच लगाएंगे। ये एक स्लिप स्टिच लगाया और फिर हम एक डबल क्रोशिया जो स्किप करेंगे उसके ऊपर एक स्लिप स्टिच लगाएंगे। अब यहाँ पे हम तीन चैन बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ पे हमने तीन हाफ डबल क्रोशिया बनानी है। इस तरीके से दो फंदे को उतारेंगे और एक फंदे क्रोशिया के ऊपर रखेंगे, बुनेंगे नहीं। इस तरीके से हम तीन हाफ डबल क्रोशिया बुन लेंगे। तो यहाँ पे टोटल ये चार हाफ डबल क्रोशिया हो जाएगा और सारे फंदों को एक साथ बुन लेंगे। अब यहाँ पे हम आठ चैन बनाएंगे और ये हमारा देखिए पत्ता बनके तैयार हो गया। अब ये हम आठ चैन बनाने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो बीच में हम दो दो डबल क्रोशिया एक साथ बना रहे थे उसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया बनाने के बाद दो चैन बुनेंगे, फिर सेम चैन में दो डबल क्रोशिया और बना लेंगे।
फिर हम यहाँ पे आठ चैन बुनेंगे। ये हमने आठ चैन बनाया। अब दूसरे वाले पत्ते को हमने कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे एक चैन, एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और इस तरीके से हम चार हाफ डबल क्रोशिया बुन के तैयार करेंगे। अब सारे फंदों को हम एक साथ बुन लेंगे। ये हमने चार हाफ डबल क्रोशिया बनाया है। अब एक साथ इसे बुन लेंगे और ये हमारा पत्ते वाला डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। अब फिर यहाँ पे हमें आठ चैन लेना है और सेम तरीके से बाकी के पैटर्न को भी बुन लेना है और इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरीके से ये राउंड हमारा कंप्लीट हो जाएगा। चलिए कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये हमने चार चार हाफ डबल क्रोशिया बना के बीच में आठ चैन और फिर यहाँ पे चार डबल क्रोशिया टू का चैन करके और यहाँ पे चार हाफ डबल क्रोशिया, इस तरीके से हमारा ये पत्ते वाला डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, स्लिप स्टिच लगा लेंगे और स्लिप स्टिच लगाने के बाद ऊन को हम अच्छे से नॉट लगा के यहीं पे कट कर लेंगे और ये हमारा बहुत ही प्यारा सा थालपोश का पैटर्न बन के तैयार हो गया है। अब हम लास्ट की किनारी बनाएंगे। तो लास्ट की किनारी बनाने के लिए हमने जिस कलर से फ्लावर बनाया था वही कलर का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने इसे इस चैन के ऊपर जोड़ लेना है। ये हमने जोड़ लिया। जोड़ने के बाद यहाँ पे हमने तीन चैन बुनना है और तीन चैन बुनने के बाद इसके ऊपर हमने बारह डबल क्रोशिया बुन लेना है। जो हमने तीन चैन बुना वो हमारा पहला डबल क्रोशिया हो जाएगा। इस तरीके से इस चैन के ऊपर टोटल बारह डबल क्रोशिया तैयार हो जाएगा। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे ये हमने टोटल बारह डबल क्रोशिया बना के तैयार कर लिया है।
अब यहाँ पे ये जो चैन दिख रहा है, इस चैन के ऊपर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इस चैन के ऊपर बारह डबल क्रोशिया बुन लेंगे। देखिए ये कुछ इस तरीके से ये लास्ट की किनारी बनेगी हमारी। तो ये देखिए यहाँ पे भी हमने बना लिया। अब ये जो हमारा पत्ता आएगा तो इस पत्ते के ऊपर भी हम यहाँ पे जहाँ पे हमने स्लिप स्टिच लगाया हुआ है, ये सिंगल क्रोशिया बनाया हुआ है, वहीं पे हम यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और इस तरीके से इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। सारे चैन के ऊपर हम बारह बारह डबल क्रोशिया बनाते हुए लास्ट के किनारे को बना के तैयार कर लेंगे। तो इसी तरीके से ये हमारा फ्लावर डिज़ाइन में ये किनारे भी बन के तैयार हो जाएगा। बहुत ही सुंदर सा ये थालपोश बन के तैयार होगा। तो चलिए तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने लास्ट की किनारी बना ली है और हमारा ये बहुत ही सुंदर सा थालपोश बन के तैयार हो गया है, फूल वाला थालपोश। आपको ये थालपोश कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।